Good morning students, today we will learn chapter 2 Wonderful Waste इसका एक question हम पहले कर चुके हैं, आगे के कुछ questions हम आज इस वीडियो में हम करेंगे Next question हमारा है, make new words by adding or dropping a few letters from the root word Some are done for you, यानि कि नए words आपको बनाने हैं और उसमें कुछ add करना है या उसमें से हटाना है Letter, last के जो letter होते हैं, उन में से कुछ letter या तो आपको हटाने हैं या जोडने हैं Root word, यानि कि जो एक पूरा word होता है, उसके last के दो या तीन letter हटा के या जोड के हमें नया word बनाना है ये बिटा आपके book में भी है, इसको हम इस तरह से देखेंगे कि एक side word लिखेवे हैं और right side इसमें ed, ing, er या est ऐसा कुछ जोड सकता है जिससे वो नया word बने, जैसे यहां words है pound, pound मतलब बाड़े में बन रखना try मतलब कोशिश, large मतलब बड़ा, new मतलब नया, tasty मतलब स्वादिष्ट, wise मतलब बुद्धिमान, stare मतलब, एक टक देखते रहना, clean मतलब साफ अब बच्चों इसमें हमें word जो नया बनेगा, अब हमें यह देखना है कि ed लग जाएगा तो नया word बनेगा, या ing लग जाएगा तो नया word बनेगा, या er लग जाएगा तो नया word बनेगा तो हम इसमें देखेंगे कि क्या answer है देखिए बच्चों, answers में हम देखेंगे कि pound जैसे word है तो pound में pounded, ये एक नया word है pounding, ये भी नया word है अब अगे cross लगाया, er में, यानि pounder कोई word नहीं होता और ना ही poundest होता, इसलिए इन दोनों में cross लग गया next is try, अब try में लगता है tried, आपने सुनाओगा tried अब y हट गया इसमें, i, e, d लग गया इसमें ing लगाने के लिए trying, ट, y, ing, trying लेकिन tryer कोई word नहीं होता, tryist कोई word नहीं होता इसलिए वहाँ पे cross लगा दिया इसी तरहे large, तो large कुछ नहीं होता, larging कुछ नहीं होता larger होता है और largest होता है इसी तरहे new, new का newer और newest tasty का tasted, tasting, tastier, tastiest यानि ed जब लगता है यानि past tense होता है कि taste अच्छा था tasting अच्छा है और tastier मतलब एक से अगर हम compare करेंगे कि यह उससे भी ज़्यादा tastier है और tastiest मतलब उससे भी ज़्यादा और भी ज़्यादा तो tastiest comparison words है मैं बाद में आपको इनके comparison words कराऊंगी अब है next wise, wise का wise कुछ नहीं होता, wising कुछ नहीं होता wiser होता है और wisest होता है next is stare, stare का होगा stared and staring फिर है clean, clean में बिटा cleaned भी होता है cleaning भी होता है, cleaner and cleanest तो बच्चों यह आपको ध्यान रखने है, कुछ words है, इनको आपको हमेशा ध्यान रखना है कि किसमे ed लगता है, किसमे ing लगता है और किसमे er और est लगता है तो बच्चों यह आपका काम है, आज आप इनको copy में करेंगे और इसको learn भी करेंगे Thank you class